पहला स्टॉक रिलाइंस नेवल, एमदबाद से किर्थिक नागर का सवाल है, 2000 शेर हैं इनके पास रिलाइंस नेवल की 15 रुपए की बाइंग रही है तो वीक स्टॉक इसमें एक्जिट निगल जाना चाहिए इंडिया सिमेंट, नॉइडा से हमें ताप से नहां पूछना है क्या करें 145 रुपए पर इन्होंने खरीदा है 1500 शेर मुझे लगता है 100 लेवल था, बहुत स्ट्रॉंग साइकोलोजिकल सपोर्ट है वहीं से एक बाउंस मिला है, मुझे लगता है आप डाउंसाइड खतम होगा अप मुझे शुरू हो सकता है, वक्त लगेगा इनकी कॉस्स आते होते, लेकिन होल्ड करना चाहिए KPIT, हार्शम खान होल्ड करते है KPIT के 200 शेर 285 की बाइन है मेरे खाल से होल्ड करना चाहिए, क्योंकि स्ट्रक्चर में पॉजिटिव है, क्रेक्शन आया है, अब मुझे होल्ड कीजिए, मुनाफा मिले का इनको GTPL हाथवे, रामनुज के पास है 900 शेर और 160 रुपए 5 पैसे पर इन्होंने से खरीदा है, फिला लॉस हो रहा है निकल जाना चाहिए, एक्जिट, मुझे रखता है इसका स्टॉक में फ्यूचर लगने ही रहा है, एक्जिट, क्लियर कट Capacity Infra, पोरबंदर से शुभम, पूच रहे हैं क्या करें, 100 शेर हैं, 350 के लेवल्स पर खरीदा था इन्होंने अब थोड़ा होल्ड करना चाहिए, है तो structure week अपमों मिल सकता है, लेकिन अपमों का advantage लेकर निकल ज़रूर जाहिएगा सब्सक्राइब करते हैं, 2000 शेर, 383 रुपे पर इन्होंने खरीदा है इसे, बहुत बढ़िया, यह तो long term के लिए stock बहुत बढ़िया है, होल्ड करना चाहिए, 525-550 का जोन भी देखेंगे मोर्पन लाब, पूने से अमरित जानना चाहते हैं कि 28 रुपे पर इन्होंने से खरीदा है, 230 होल्ड करते हैं, क्या करें अभी थोड़ा आपमों मिल सकता है, इनको 32 और 35 के आज़वस मौका मिले तो निकल जाहिएगा IDFC बैंक, कानपूर से दिवेंदर जी का सवाल है, 200 शेर, 46 रुपे की खरीद रही है इनकी में भी ये भी थोड़ा होल करना चाहिए, 42, 44 का ये जोन मिलेगा, वहापन निकल जाहिएगा, जरूर तानला सल्यूशन, संजीव भाट्या जी के पास है, 300 शेर, 37 रुपे की खरीद होल कीजिए, तो अपको मिल सकता है, करीब 45 के आसपास, 40 और 45 के आसपास, जब भी मौका मिलेगा, वहापन निकल जाहिएगा, प्रॉफिट बुक कीजिएगा इंडिको रेमेडी, राजकोट से जैसमीन का सवाल, और आज हमने देखा, कैनिटा एहल के तरफ से इनने एक अप्रूवल अपनी गोवा यूनिट के लिए मिलाए, स्टॉक में हमें एक सबतस मुमेंटम देख रहे थे, पर इनकी जो खरीद रही है, उससे अभी तो स्टॉ काफी नीचे नजर आ रहा है, 263 पर खरीदा है, आज एक सबतस मोमेंटम देख रहा है, लेकिन फिर भी नुकसान काफी है तो वीक स्टॉक्चिर जो भी अपमू मिल रहा है, वो मुझे फेक लग रहा है, तो मैं देखल से अपमू का एडवांटि निकल जरू जाएगा, क्योंकि बेसिकली स्टॉक्चिर इसका वीक है, रेसिस्टेंस बहुत है करीब 190 के आसपास, चांस मिले तो वहापन निकल डेल्टा कॉप, रांची से सौरब पांडे पूच रहे हैं, क्या करना चाहिए, 270 के लविस पर इन होने से खरीदा था, 7 शेर हैं, करीब 28 रुपे पर शेर, कुछ नुकसान नहीं हो रहा है होल करना चाहिए, और होल भी करना चाहिए, मीडियम नम्टो लॉंग टर्म के हिसाब से, अब ऐसी जगा पर ट्रेट कर रहा है, यहाँ पर लगता है कि कंसलिडेशन हो रहा है, अब को मिलेगा, 300 का जोन भी देखने को मिल सकता है, डेल्टा कॉप साथ इंजियन बैंक, हिसार से प्राण का सवाल, 500 शेर है, 21 रुपे, 25 पैसे की खरीब बिल्कुल होल करना चाहिए, 24 का एक मौका मिलेगा निकलने का, 24 के असपास महानगर गैस लिमिटर, इंद्रिनील जा का सवाल है, 36 शेर, 888 रुपे, 888 की खरीद रही है अगला स्टॉक, ग्रासिम, 500 शेर हैं और प्रशांत ने से खरीदा था, 1056 के भाव पर पंचाब नाशनल बैंक, होल साथा के बपा का ये सवाल है, इन्हों मिलेगा, हजार का जोन भी देखने को मिलेगा इन्होंने इसे 500 शेर खरीदे है, 88 रुपे में इन्होंने खरीदा है, लॉस करीब 10 रुपे पर शेर उठा रहे है लेकिन है तो वीक स्ट्रक्चर अपनों मिल सकता है, लेकिन बेचने की जा कुछ 83 है, कि ये कॉस्ट 88 है, फिर भी पांच प्रे का नुपसान होगा, निकल जाना चाहिए स्टॉक से State Bank of India, सूरत से चंदन का सवाल, 100 शेर 258 रुपे में खरीदा है Nothing to worry, hold कीजिए, एड करना चाहिए तो एड भी कर सकते है, मौका मिलेगा निकलने का, 278, 280 जोन्स पर SPI hold कीजिए, और इसे के साथ प्रकाश जीतना ही वक्त थाज स्टॉक फटाफट में, अब बताईए किन स्टॉक्स पर आपकी नजरा है, आपके मुनाफिवाले शेर कॉन से होंगे मुझे दो स्टॉक अच्छे लगते हैं, एक तो है, लॉंग साइड, रिस्वाट रिशो कह सकते हैं के फिवर में, अशोक लेलेंड में शायद एक अपूम मिले क्योंकि आज लगता है कि ऑटो शेत्र में थोड़ी हरकत नजराती है, इसका टागेट 138 का है, स्टॉब होग उन्नी सोबीष, ओके सटी सेल साइड और अशोक लेलन पसंदारा खरीब के लिए, प्रकाशी धन्यवाद आपने वक्निकाला सौदा आपका के लिए, और प्रकाशी आबा के साथ साथ मैं भी लूंगी यहीं परिचासर देखें